निर्दलीय उम्मीदवार नरेश मीणा और एसडीएम के बीच थप्पड़ कांड के बाद नरेश मीणा को गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तारी के बाद उनका मेडिकल कराया गया। मालपुरा थाने में नरेश मीणा का मेडिकल कराया गया। नरेश मीणा के समर्थकों का भी मेडिकल कराया गया है। अब नरेश मीणा को टोंक जेल में शिफ्ट कर दिया गया। बता दें कि टोंक के समरावता गांव में थप्पड़ प्रकरण के बाद नरेश मीणा को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट में पेश किया गया। नरेश मीणा को निवाई कोर्ट में पेश किया गया था। कानून व्यवस्था का हवाला देते हुए नरेश मीणा को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश किया गया। कोर्ट ने नरेश मीणा को चौदह दिन की न्यायिक अभिरक्षा में भेज दिया। गौरतलब है कि तेरह नवंबर को देवली उनियारा में उपचुनाव के दौरान नरेश मीणा ने एसडीएम अमित चौधरी को थप्पड़ जड़ दिया था, जिसके बाद मामला काफी ज्यादा भड़क गया। वहीं देर रात नरेश मीणा के समर्थक और प्रदर्शनकारियों ने हंगामा कर दिया और उसके बाद पुलिस पर पथराव किया गया, जिसके बाद पुलिस की ओर से जवाबी कार्रवाई करते हुए लाठीचार्ज और आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए थे। साथ ही नरेश मीणा को हिरासत में लिया गया, लेकिन नरेश मीणा भारी भीड़ के बीच पुलिस की हिरासत से फरार हो गए। नरेश के समर्थकों ने मौके पर पुलिस पर पथराव किया। पथराव में कई पुलिस के जवानों को चोटें भी आई और एसटीएफ के जवान भी घायल हो गए। टोंक जिले के देवली उनियारा सीट के उपचुनाव के दौरान एसडीएम को थप्पड़ मारने के मामले में गिरफ्तार निर्दलीय उम्मीदवार नरेश मीणा को अब चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। गुरुवार को भारी हंगामे के बाद नरेश मीणा को शुक्रवार को अदालत के सामने पेश किया गया। सुरक्षा कारणों से मीणा को अदालत नहीं ले जाया गया, बल्कि उनकी पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई है। मीणा को निवाई कोर्ट में फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया। न्यायाधीश ने मीणा को पूछताछ के लिए चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेजने का आदेश दिया। अदालत के आदेश के बाद नरेश मीणा को थाने से भारी सुरक्षा के बीच टोंक जिला जेल में ले जाया गया। पुलिस के घेरे के बीच मीणा को पुलिस की वैन में बिठा करके जेल ले जाया गया। समरावता में थप्पड़ कांड और मतदान के बाद हुई हिंसा के मामले में नरेश मीणा के अलावा बावन अन्य आरोपियों को भी हिरासत में लेकर जेल भेजा गया है। थाने से वैन को ले जाते समय वहां मौजूद पत्रकारों से दूर से ही मीणा से सवाल पूछने की कोशिश की, लेकिन नरेश मीणा का गला बैठा हुआ था। उन्होंने कुछ बोलने की कोशिश की मगर वो अस्पष्ट था। मीणा को वैन से सिर्फ इंकलाब बोलते हुए सुना जा सका। नरेश मीणा के खिलाफ मालपुरा के एसडीएम अमित चौधरी ने मुकदमा दर्ज किया है। मीणा ने तेरह नवंबर को एक मतदान केंद्र के सामने सबके सामने एसडीएम को थप्पड़ मारा था। इस मामले ने देखते ही देखते तूल पकड़ लिया। मीणा और उनके समर्थक बुधवार को मतदान के बाद समरावता गांव में उसी मतदान केंद्र के पास धरने में बैठ गए। पुलिस ने रात को उन्हें रोकने की कोशिश की, जिसके बाद वहां बड़े पैमाने पर हिंसा और आगजनी हुई। लगभग साठ दोपहिया वाहन, अठारह चार पहिया वाहनों को जला दिया गया। इससे पूरे इलाके में तनाव की स्थिति पैदा हो गई। दूसरी ओर गुरुवार को राजस्थान प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों ने अपने अधिकारी पर हमले के विरोध में पूरे राज्य में हड़ताल कर दी। इसके बाद गुरुवार को भारी सुरक्षा के बीच पुलिस के आला अधिकारियों के साथ बड़ी संख्या में पुलिस की टीम समरावता गांव पहुंची और नरेश मीणा को गिरफ्तार कर लिया गया। मीणा की गिरफ्तारी के बाद उनके समर्थकों ने हंगामा करने की कोशिश की और पुलिस को आंसू गैस के गोलों का इस्तेमाल करना पड़ा। उनके समर्थकों ने रोड जाम करने की भी कोशिश की। शुक्रवार को मीणा के समर्थकों ने जयपुर कोटा हाईवे को जाम करने की कोशिश की, मगर पुलिस और प्रशासन की समझाइश से स्थिति को नियंत्रित कर लिया गया। इस बीच आरएएस अधिकारियों ने भी मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा से अपने प्रतिनिधिमंडल की मुलाकात के बाद अपनी हड़ताल को समाप्त कर दिया है।
लेकिन मामला तूल पकड़ता चला जा रहा है और अभी भी उनके समर्थक जो हैं हंगामा करने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए फिलहाल अब इस बात की चर्चा हो रही कि नरेश मीणा पर आखिर और क्या-क्या कार्रवाई हो सकती है। हालांकि इसके बाद उनके जितना समर्थन में लोग भी हैं तो उतने ही उनके खिलाफ भी हैं कि नरेश मीणा पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने एक प्रशासनिक अधिकारी के ऊपर थप्पड़ से हमला किया है। जाहिर सी बात है कि नरेश मीणा के मामले को लेकर के गिरफ्तारी का भी मामला अब तूल पकड़ता हुआ चला जा रहा है। उनके समर्थक बेहद नाराज हैं और वो लगातार सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं, पुलिस प्रशासन को भी अपने निशाने पर ले रहे हैं। लेकिन फिलहाल इस तस्वीरों को देख करके आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पुलिस काफ़ी सुरक्षा के बाद टोंक के जिला जेल में उनको लाया और इसके बाद कड़ी सुरक्षा के बीच उनको जेल के अंदर शिफ्ट किया गया है। जाहिर सी बात है कि अन्य किसी जेल में उनको रखना सुरक्षा के लिहाज से अच्छा नहीं था, लिहाजा उनको जिला जेल टोंक में लाया गया है। और इसी के नाते से उसकी तस्वीर जैसे ही सामने आई, उनके समर्थकों का हंगामा शुरू हो गया। सोशल मीडिया पर जमकर कैंपेनिंग भी की जा रही है। देखना होगा कि आगे चौदह दिन की अदालत जो न्यायिक हिरासत में भेजा है, उसके बाद नरेश मीणा पर क्या फैसला लिया जाता है। क्या नरेश मीणा को रिहा भी किया जाता है या उनके ऊपर और भी आगे कोई केस चलता है जिसके नाते से उनकी रिहाई में देरी हो। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।